हेलो गाईज, सो वेलकम बैक टो यर चैनल, सो फ्रेंड्स क्या हो गया ना जब से जियो आ गया ना तब से जिस बंदों को चड़ी भी नहीं पहनती आगे ना छोटे बच्चों को वो भी आज कर इंटरनेट पे आके न जाने क्या-क्या वॉयकॉट वॉयकॉट के नारे लगा है और लिटरली गाईज मेरे को देखके हसी आ रही थी कल की वीडियो सारी जो भी लोग है विकरांतरों देख क्या है सारे लोगों ने बुला मुवी में बहुत कुछ है मतलब हर चीज अच्छी है ठीक है बट जिन लोगों को मुवी ओर और एवरेज लगी जैसे मैं था मै मैंने फिर भी बोला कि मूवी जाके देखो भॉलते हैं कोई रंगा होंगा कुछ नाम के एक मोवी यह जो मैंने पहले रहे लिए मेरे लिए विकरणतरों अंन मुवी नहीं थ ही ठीक है लेकिन जो लोगों ने वो मूवी नहीं देखी उन लोगों के लिए पु जिन्ढों चाहिए कल भी मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी पता नहीं एक यूटूबर है और एक दो उन लोग ने लिटरली ऐसे वीडियो बना डाली कि रिलीज होने से पहले उन्होंने मुवी देख ली ठीक है मैं तो यह नहीं बोलता है कि पहले मुवी नहीं देख सकते हैं कुछ संजू वन्जू है कोई उसने तो प्रीमियर के पहली वीडियो बना दी मुवी के पूरे रिव्यू की अब वो बोलता है कि हा मैंने वह मुवी देखी थी मेरे को पता था भाई जब डिरेक्टर ने उससे पहले बताया नहीं तुझे कैसे पता था वह तो बात छोड़ो ठी अब लेकिन फिर भी जो लोग अभी कमेंट कर रहे कि यह तुने गलत किया मुवी अच्छी है ऐसा निए बाई कौन बोल रहा है मुवी बुरी है मैं तो खुद बोल रहा हूं मुवी अच्छी है जिन लोगों ने वह पुराने मुवी ने देखी है वो यह मुवी के लिए को लिटरली एंजॉए करोगे सो कोरण में और क्या बनेगा आप आप लोगा एक करें कि है इतना ही बनता है इतना ही मिलता है ठीक है पुल भी बोलता हूं कि आप लोग जाके movie देखो अच्छी है अब जो लोग बोल रहेगी Bollywood को boycott बोल रहे तो इक नहीं समाझ में आता है ये movie आने से Bollywood पर क्या effect गरेगा I don't think so कुछ effect गरेगा मतलब जिन लोग को movie देखना है वो तो देखेगा ना उसके लिए Bollywood South ये सब matter नहीं करता मैंने दिक्षा की वीडियो देखी फिल्म इंडियन की उसने भी बुला कि अभी Bollywood दोके में आ गया कोई जरूरत नहीं ये सब बोल लेगी मुझे नहीं समझ था यार कि हर चीज में Bollywood से में रिलेट क्यों करना है वो साउथ की मुवी कंणरडन मुवी है उसको उसी के हिसाब से रहने दोना उने बनाया है तो उस हिसाब से रहने दो उसको ठीक है मतलब वो चल रही है मुवी लोग देखेंगे जिनको बॉलिवड देखना है वह बॉलिवड देखेंगे और मेरे लिए तो कोई बॉलिवड धूद नहीं होता है मेरे लिए जो मुवी एच्छे वह मैं देखता हूँ फिर वह मराधी से आए साउढ इंडस्टी से आए ऐए छल्लीवीड से आ बोलिवड से कहीं से भी है मैं मूविस दिखता हूँ क्योंकि मैं मूविस का फैन हूँ यह इंडस्ट्री का फैन हूँ कि मेरे को यह मूवी देखना चाहिए मैं मैंने अभी भी मैं Lauren Hardy की पुरानी movies देखता हूँ ठीक है black and white क्योंकि मेरेको अभी भी वह पसंद आती है अब लोग बोलेंगी color के समाने में कौन black and white देखता है मत करो यार यह सब मत करो क्योंकि एक reviewer अपना review देता है और वो ट्राय करता है कि आपको सच बताए ठीक है देख लो मैं बता दू भाई एक movie बनने के पीछे लाखो लोगों का हाथ होता है एक्टर्स लोग अपना खोन पसिना निकाल देते हैं ठीक हर हर एक्टर सरमान खाननी होता है जो body double use करें ठीक है उनके पीछे एक कचरे वाले से लेकर एक अरे डिरेक्टर यहाँ तक लोग काम करते हो बीके पीछे or किने मैनात होती है तो मैं इसलिए बोलता हूँ कि आप लोग एक चॉइस दो आप लोग उसको एक ट्राय दो इसलिए मैं भर बार बोलता हूँ कि मैं मेरे वीडियो में हमेशा बोलता हूँ मेरा रिवीव गंदा है मुझे अच्छी नहीं लगी बार ठीक है लेकिन आप भी जाके देखो क्यूं जैसे मैंने क्राइम शो देखा था आज तक पर आता है शायद से कुई हम्श करके तो उन्हों ने एक बार बोला था उनको एक बार एक लोग ने बेहां किया तो इन्हों ने क्वेल नहीं को प्लिते है कौन गुनेगाि ए तो उन्होंने बहुत आप तक स्टोरी पहुचाना तो मैं भी यह भूलूँगा मैं एक रिवीवर हूँ ठीक है मैं मेरा ओपिनियन देता हूँ यह अच्छा है यह बुरा है डिस्जिजन आपको लेना है देखना है नहीं देखना है लेकिन हां मैं कभी किसी मुवी को किसी मुवी के साथ कंपेर न तो इसलिए हर मुवी का टेस्ट इसेंस अलग होता है ठीक है अप एक बार ट्राइं तो लेकिन प्लीज मित बूलो कि बॉलीynn चला गया मोली ऊब आधि के बॉली जो आज भी लेजनद आना जी ऑबी भी अभी बने ना तो अभी आप लोग उ Hey तो ठीक है यार अच्छी मूवी बनेंगी हर चीज का एक बैड फेज आता है दूप है चाओ है चलता रहता है आज बॉलिवुड पे बैड फेज है कल साउथ मूवी पे था आज साउथ मूवी हिट है कल जाके और कुछ होगा अकल पता नहीं करनेड़ मूवी आगे चलिए कि साउथ मूवी से या फिर कल ये भी हो सकता है कि मराठी इंडस्री आ गया जाए सबसे तो प्लीज यार ब्यार सबको दो सारी मूवी देखो आपके चॉइस कि आप देखो रिवीव देखो लेकिन डिसाइड डिसाइड जो करना है वह आप करो तो थैंक्यू गाइस मैं बोल नहीं लगता है नहीं बूलूँगा आपको देखना है देखो जिनको पसंदात है वो देखेंगे तो थैंक्यू गाइस पर वाचिंग दिस वीडियो अगली वीडियो को अच्छी बनाएंगी क्योंकि यह टॉपिक बहुत जाद अगीसा पिटा है और मेरेको इसके उपर औ पार जाद बड़ बड़ नहीं करने की क्योंकि यह मेरे को वेस्ट आफ टाइम लगता है ठीक है तो थैंक्यू गाइस